नमस्कार। भारतीय हिंदू परंपरा में चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से नए वर्ष या नए संवत्सर का प्रारंभ होता है। इस दिन को Gudi Padwa, विश्व प्रागट्य दिन या सृष्टि आरंभ दिन भी कहते हैं। पुराणों में ऐसा स्पष्ट कहा गया है और उसमें भी ब्रह्म पुराण में ऐसा स्पष्ट कहा गया है कि चैत्र मास के प्रथम दिन ब्रह्मा जी ने सृष्टि का प्रारंभ किया था और इसी कारण से प्रत्येक वर्ष चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से हिंदू नव वर्ष की शुरुआत होती है और एक नए संवत्सर का प्रारंभ होता है। आप ब्रह्म पुराण का श्लोक देखें। चैत्र मासे जगत ब्रह्म समग्रे प्रथमे अनि शुक्ल पक्षे समग्रे तु सदा सूर्योदये सति। अप्रैल एक 2022 से शुभकृत नामक संवत्सर शुरू हो रहा है, जो कि मार्च 21 2023 तक रहेगा। अब वैदिक विद्याओं को जो जानते हैं उन लोगों का ये मानना है कि संवत्सर प्रकृति का दर्पण होता है। अब प्रकृति दो तरह की होती है, एक वो प्रकृति जो हमारे से बाहर है, जिसको हम कहते हैं मदर नेचर, और दूसरी प्रकृति that means हमारा आंतरिक स्वभाव या हमारी प्रकृति। सो आने वाले समय में देश, दुनिया एवं हम सब के ऊपर ये शुभ कृत संवत्सर का क्या परिणाम होगा उसके बारे में आज का ये वीडियो है। सर्वप्रथम हम बात करते हैं कि ये संवत्सर जो स्टार्ट हो रहा है वो पूरी दुनिया को किस तरह से अफेक्ट करेगा, और उसके लिए काश्यप संहिता में कश्यप ऋषि ने यह श्लोक दिया है। सुभिक्षम सर्वदेशेषु शत्र गो ब्राह्मणेषु च मोदन्ते च प्रजाः सर्वाः शुभकृत सौख्यदायकः। श्लोक को डिकोड करके समझते हैं। जैसा कि नाम है शुभकृत, that means ये संवत्सर या ये पूरा साल हम सबको शुभ समाचार देगा या गुड न्यूज़ देगा। सबको अपने अपने क्षेत्र में जो जो चीज़ों के बारे में उनकी इच्छा रही होगी उन सब में यह संवत्सर शुभ परिणाम देगा। इतना ही नहीं, इकोनॉमिकल अपवर्ड ग्रोथ होगा, एग्रीकल्चर फील्ड में भी बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। इतना ही नहीं, अगर हम जब ध्यान से इस चीज़ को समझते हैं और शुभकृत को समझते हैं तो ये समझ में आता है कि जो पिछले दो सालों से चल रहा है कोविड नाइन्टीन, उस पेंडेमिक का आप समझ लो कि अब अंत आएगा।
We will take COVID nineteen as a normal flu only. जो नियंत्रण थे, जो रिस्ट्रिक्शन डाले गए थे, वो सब चले जाएंगे। इतना ही नहीं, ओवरऑल वर्ल्ड वाइड ट्रैवलिंग जैसे पहले हुआ करता था वैसे ही नॉर्मल तरीके से स्टार्ट होना प्रारंभ हो जाएगा इस संवत्सर के बाद। अब कुछ सेक्टर्स है जो कुछ ज़्यादा ही प्रगति करेंगे। वैसे जो सेक्टर है वो है आईटी सेक्टर। आईटी सेक्टर में बड़ा उछाल आएगा। IT sector as an industry भी आगे जाएगी और जो लोग इस सेक्टर में काम कर रहे हैं या फिर इंटरनेट सिक्योरिटी में जो काम कर रहे हैं उन सबको बहुत लाभ होने वाला है। श्लोक में आगे जाके ये भी कहा गया है कि स्किल लेबर, that means जो पढ़े लिखे हैं वैसे लोगों की आमदनी में बहुत बड़ा उछाल आएगा। ऑटो, एविएशन जैसे फील्ड में बहुत तेज़ी रहेगी। जन सामान्य बड़ी-बड़ी पार्टीज करेंगे, बड़े-बड़े आयोजन होंगे, कॉन्सर्ट होंगे। जिस तरह के पहले हम देखा करते थे कि म्यूज़िकल कॉन्सर्ट्स होते थे या स्पोर्ट्स की जो इवेंट्स होती थी, उस तरह की सब इवेंट होना स्टार्ट हो जाएगी। ज़्यादातर लोगों का जो रुझान रहेगा वह मनोरंजक क्षेत्रों में ज़्यादा रहेगा। ट्रैवल एंड टूरिज़्म फील्ड जो कि बहुत समय से ठप पड़ा हुआ है, उसमें भारी उछाल आएगा। इतना ही नहीं, गोल्ड सिल्वर जैसी प्रेशियस मेटल और महंगी होगी। जो ऑलरेडी वेल्दी है उनकी वेल्थ में उन्होंने सोचा भी नहीं होगा उतने तरीके का उछाल आएगा, उतनी वेल्थ उनकी प्लस होगी। ओवरऑल पूरे समाज में एक तरह का खुशी वाला वातावरण रहेगा। अब इसमें ज़्यादा रिसर्च करके बृहद ज्योतिष सार नामक ग्रंथ में शुभकृत संवत्सर में पूरे समाज में खुशी तो रहेगी, लेकिन कुछ-कुछ जगह ऐसी भी है कि जहाँ पर हमें थोड़ा ध्यान रखना होगा। एक दो भय स्थानों के बारे में बृहद ज्योतिष सार में यह श्लोक दिया गया है। शुभकृत वत्सरे पृथ्वी राजते विविध उत्सवैः आतंक चौर अभयदा राजानः समर उत्सुकाः। श्लोक को डिटेल में समझते हैं। ऐसा है कि शुभकृत संवत्सर में वर्ल्ड वाइड तरह-तरह के फेस्टिवल्स, बिग इवेंट्स और कॉन्सर्ट्स का आयोजन होगा। टेररिज्म की इवेंट्स कम होगी। जो डिसीज़ के कारण हम सब भय में हैं वो डिसीज़ तकरीबन चला जाएगा। इतना ही नहीं, टेररिज्म की इवेंट जो वर्ल्ड वाइड हो रही थी उसमें भी इस संवत्सर में हम देखेंगे कि उसमें डाउनफॉल आया है, डाउनवर्ड ट्रेंड है। लेकिन राजा, that means political leaders like prime minister या प्रेसिडेंट, युद्ध के लिए उत्सुक रहेंगे। और उसका अर्थ ये हुआ कि इंटरनेशनल बॉर्डर जो है वह एक्टिव रहने वाली है। पॉलिटिकल स्टेटमेंट के कारण युद्ध की आशंका इस साल बनी रहेगी। सो पूरे विश्व के अंदर एक तरह का भय का वातावरण युद्ध के कारण या वर्ल्ड वॉर के कारण लगा रहेगा। अब ये तो बात रही पूरे विश्व की। हमारे भारत देश को किस तरह से ये संवत्सर इफेक्ट करेगा वो समझने के लिए हमें प्रत्येक देश में संवत्सर कब स्टार्ट होता है वो देखना होता है। और जैसा कि हम सबको पता है कि विश्व के अलग-अलग प्रदेशों में या देशों में संवत्सर स्टार्ट होने का समय अलग-अलग होता है और उसके कारण संवत्सर प्रवेश की कुंडली अलग-अलग बनती है। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो आप जो भी देश में रह रहे हो उस देश में संवत्सर प्रवेश कितने समय पर हो रहा है उसके आधार पर उसकी कुंडली बनेगी और उसके आधार पर उस देश को उस संवत्सर का परिणाम मिलेगा। ये राजकीय फलादेश के सिद्धांत है या मेदनीय ज्योतिष के सिद्धांत है। अब भारत में संवत्सर जो स्टार्ट हो रहा है उसका समय है भारतीय समय के अनुसार अप्रैल एक दो हज़ार बाईस ग्यारह बजकर चौपन मिनट सुबह के eleven fifty four A M. आप उस समय की कुंडली देखें तो उस समय की कुंडली में मिथुन लग्न आ रहा है, टेंथ हाउस में सूर्य चंद्र बुध की युति है, नाइन्थ हाउस में गुरु शुक्र नेपच्यून है, एट्थ हाउस में मंगल शनि प्लूटो और ट्वेल्थ हाउस में राहु है। इस तरह का जब ग्रह योग बनता है तब क्या परिणाम मिलेंगे उसको दर्शाते हुए संहिता विचार में एवं गौतम संहिता में यह स्पष्ट श्लोक दिया गया है। आप ये श्लोक देखें। मिथुने बहुलम युद्धम पूर्वस्याम धान्य नष्टता उदक दक्षिणयोर मेधा बहवो धान्य संग्रह पश्चिमायाम स्वल्प मेघाः छत्रभंगश्च विग्रहः मध्य प्रदेशे अर्ध निष्पत्ति चतुष्पद सरोगता। श्लोक को डिकोड करके समझते हैं। सो भारत वर्ष में ये शुभकृत संवत्सर में युद्ध की युद्ध की प्रबल संभावना है। That means war होने के प्रबल चांसेस है। पूर्व के प्रदेशों में एग्रीकल्चर लॉस होगा। नॉर्दर्न पार्ट और सदर्न पार्ट में बारिश ज़्यादा होगी और उसमें भी सदर्न पार्ट में ज़्यादा बारिश होने के कारण धान्य को बहुत नुकसान होगा।
वेस्टर्न पार्ट में, western part of the India में बारिश कम होगी। मध्य प्रदेश में पशुओं में कोई त, किसी तरह का कोई रोग लगेगा और जिसके कारण डर का माहौल बनेगा। अब इसमें भी ज़्यादा रिसर्च करके जब हम देखते हैं तब संहिता ग्रंथ ये कहते हैं कि ये संवत्सर और संवत्सर प्रवेश की कुंडली जिस तरह की बन रही है उसके कारण भारतवर्ष में मैन मेड डिजास्टर होने के सबसे ज़्यादा चांसेस वेस्टर्न पार्ट में है। That means Gujarat, Maharashtra, Goa, Rajasthan, Karnataka जैसे प्रदेशों में छत्रभंग योग हो रहा है। अब छत्रभंग योग का अर्थ है ये है, इधर वहाँ के राजा, that means अभी तो राजा है नहीं, that means उसके कोई सीएम या फिर बड़े नेता की मृत्यु हो या फिर गवर्नमेंट चेंज हो जाए। इतना ही नहीं, रूलिंग पार्टी को वेस्टर्न साइड में दिक्कतें आएगी। ये स्पष्ट दिख रहा है कि western part of the India politically active रहने वाला है और कुछ कुछ प्रदेशों में पूरे के पूरी कैबिनेट या फिर CM that means chief minister या फिर महत्वपूर्ण नेताओं की पोस्ट बदलने वाली है, ऐसे स्पष्ट संकेत है। अब कुंडली को जब ज़्यादा अध्ययन करते हैं हम संवत्सर प्रवेश की, तो एक बात और स्पष्ट होती है और वह ये है कि वहाँ पर लग्नेश, धनेश और पराक्रमेश मीन्स बुध, चंद्र और सूर्य की युति टेंथ हाउस में हो रही है और उसके कारण real estate, agriculture sector, mining, banking, IT sector, minerals, इन सभी क्षेत्रों में बहुत तेजी रहेगी। इतना ही नहीं, स्टॉक मार्केट भी दोनों तरफ की चालें दिखाएगा, लेकिन ओवरऑल इस संवत्सर में वह पॉजिटिव रहेगा, अपवर्ड ट्रेंड दिखाएगा। इसके अलावा भारत देश के साउथ वेस्ट या सदर्न पार्ट के कोस्टल एरियाज में तूफान आने के कारण नुकसान होने के संकेत भी मिल रहे हैं, लेकिन ओवरऑल भारत देश के लिए यह संवत्सर भी शुभ फल देने वाला ही रहने वाला है। अब आखिर में हम सब मनुष्यों की मनोवृत्ति या फिर हमारी प्रकृति या फिर हमारा मेंटल एटीट्यूड शुभकृत में कैसा रहेगा वह दर्शाने का काम जातका भरण ने किया है। आप जातका भरण का श्लोक देखें। सौभाग्य विद्या विनये ही समेतः पुण्ये रगण्ये रवि दीर्घजीवी स्यात् मानवः सूनु धनोरु संपदस्य प्रसूतिः शुभकृत समासु। अर्थात शुभकृत संवत्सर में हम सब मनुष्यों को गुड अपॉर्चुनिटीज मिलने के कारण एक तरह की प्रसन्नता बनी रहती है, एक तरह का खुशनुमा वातावरण रहता है हमारे अंदर भी और हमारे बाहर भी। हेल्थ अच्छी रहती है, लोगों का एजुकेशन और एंटरटेनमेंट ये दोनों फील्ड के प्रति रुझान रहता है। That means कुछ लोग होंगे जिनको एजुकेशन में रुझान रहेगा और कुछ लोग होंगे जिनको एंटरटेनमेंट के प्रति रुझान होगा, लेकिन दोनों बैलेंस में रहेगा। कुल मिला के यह जो शुभकृत संवत्सर है वो बहुत सारी अच्छी न्यूज़ लेके आने वाला है। सो ये हिंदू नववर्ष जिसका नाम है शुभकृत संवत्सर, वह ओवरऑल पूरे विश्व में अच्छे समाचार लेकर आने वाला है। याद रहे, कुछ प्रदेशों में नेताओं की गलतियों के कारण या फिर जो मिनिस्टर्स है उनके ईगो के कारण युद्ध होने की संभावना है, लेकिन शुभकृत संवत्सर एक अच्छा न्यूज़ लेकर भी आया है कि अगर हम पॉजिटिव रहेंगे, अगर हम अलर्ट रहेंगे तो हम युद्ध को टाल भी सकते हैं। ओवरऑल हम सब के लिए ये आने वाला शुभकृत संवत्सर सुख, शांति और समृद्धि लेकर आए, ऐसी ईश्वर को प्रार्थना करते हुए मैं मेरी वाणी को विराम दूंगा। शुभम भवतु। प्रणाम।